अर्चनीय वंदनीय संत समाज, सम्माननीय धर्म प्रेमी भाइयों एवं भक्तिमती माता बहनों, हमारा अतीत कैसा था यह महत्वपूर्ण नहीं है। आज हम अपने भविष्य को कैसा बनाना चाहते हैं ये महत्वपूर्ण है। और सरल ढंग से कहूँ, कहाँ से आए हैं यह महत्वपूर्ण नहीं है, कहाँ जा रहे हैं। अब तक क्या करते रहे यह भी महत्वपूर्ण नहीं है, अब क्या करने जा रहे हैं। क्योंकि आज के जो कुछ बचा है जीवन का, जो दिन बचे हैं उसी को तो हम जिएंगे। जिसे जी चुके उसे फिर से नहीं जी सकते। और इसको मैं इस ढंग से कहूं, पीछे जाकर नई शुरुआत नहीं कर सकते। जब भी हमें नई शुरुआत करनी होगी तो आज, अभी। इसलिए अतीत हमारा अच्छा था, हमने बहुत अच्छे कार्य किए, या फिर हमसे बहुत सारी गलतियां हो गई, कोई बात नहीं, अब क्या करने वाले हैं ये महत्वपूर्ण है। यदि आपने बहुत अच्छा काम पहले किया और आज से ही आपने गलत कदम उठा लिया, तो उस उन अच्छे कामों का क्या अर्थ है? और आज तक से गलतियां होती रही, लेकिन आज के बाद जो कदम उठा रहे हैं वे सुधार के लिए है, अच्छे पथ के लिए है, तो धीरे धीरे वे सारी गलतियां भुला दी जाती हैं। कल्पना करें, एक आदमी हो, चालीस साल हो गए मान लो, और उन चालीस सालों में उसने कोई भौतिक उपलब्धि नहीं की, न कोई आध्यात्मिक कार्य किया, साधना का काम भी नहीं किया। कहा जा सकता है उसने अपने चालीस वर्ष के जीवन को व्यर्थ किया। लेकिन अचानक उसके मन में आया, मैं आज तक कुछ भी नहीं किया, अब मैं करना चाहता हूं, अब मैं करूंगा।
निर्णय लिया तो क्या हुआ? एक दिन उसने किया, कुछ कमाया भी और कुछ साधना भी की। क्या कहा जाएगा, उसका हिसाब कैसे होगा? चालीस साल व्यर्थ गए, एक दिन सार्थक हुए। दूसरा दिन फिर किया, चालीस साल व्यर्थ गए, दो, दो दिन सार्थक हुए। ऐसा करते करते सप्ताह बीते, पंद्रह दिन, महीना दिन, फिर वही बात, चालीस साल व्यर्थ गए, महीना दिन सार्थक हुए। साल भर ऐसा किया, करता जा रहा है आगे आगे। क्या हो रहा है? चालीस साल व्यर्थ गए, पूरा साल, एक साल सार्थक हुए। और ऐसा करते करते पाँच साल बीत गया। लोग क्या कहेंगे? चालीस साल व्यर्थ गए, पाँच साल सार्थक हुए। और कहीं वो दस साल तक ऐसा कर लिया तो चालीस साल की उनकी सारी गलतियां भुला दी जाएंगी, भुला दी जाएंगी। फिर वो दस साल में जो कुछ किया है ना, वही याद रखेंगे। मैं ये कहानी कहाँ हूँ कई बार दोहरा दूं। इटली की नीति कथा एक पुस्तक मैंने पढ़ी, the sheep thief, समझ गया ना, भेड़ चोर, अलवाकर की लिखी है the sheep thief. Heading तो वही है अभी भी पुस्तक में। तो उसमें उन्होंने एक नीति कथा लिखी है। दो युवक भेड़ चुराते हुए पकड़े गए। तो जब पकड़े गए तो समाज में पंचों के बीच लाया गया। उनको पंचों ने कहा इन्हें दंडित करना है और दंड कुछ ऐसा दें, ऐसी उनको आ, ऐसा सबक सिखाएं, ऐसे कुछ करें कि ये कभी फिर ये गलती न कर पाएं और दूसरे लोग भी इन्हें देख करके ऐसी गलती करने की हिम्मत न कर पाएं। क्या किए? उनके माथे पर एक शब्द लिख दिए, वो शॉर्ट फॉर्म में लिखे शीप थीफ। तो शीप थीफ को एस टी, एस टी, शीप का एस ले लिए और थीफ माने चोर का टी ले लिए। तो और ऐसा लिखे परमानेंट मार्का, आ, कैसे बताऊं, गोदना गोदते थे ना पहले, अभी भी शायद होता होगा ना वो, आ? टेटू, हाँ आप सही बताए, आजकल टेटू चलता है। तो वही से वो आ, लिख दिए उस मार्कर से, और वो न मिटा नहीं सकते वो। और सभी जो भी गांव के लोग थे सब जानते हैं कि देख करके ये भेड़ चोर है, ये भेड़ चोर है।
एक युवक ने के मन में हुआ, इस प्रकार अपमानित जीवन जीना ठीक नहीं है गांव में, मैं गांव छोड़कर दूर चला जाऊंगा। गांव छोड़ दिया, दूर गया, रहने लगा। तो जिस गांव में जाके रहने लगा था, थोड़े ही दिन में उन गांव वालों को पता चल जाता था हमारे बीच में एक भेड़ चोर घुस आया है। फिर वहां से भागता, दूसरे गांव जाता, फिर वहां रहता, फिर वहां के लोगों को पता चल जाता हमारे गांव में एक भेड़ चोर घुस आया है। ऐसे ही वो दूसरे तीसरे चौथे गांव बदलते चले गए। बूढ़ा हो गया, बीमार हो गया, मर गया। दूसरे युवक के भी मन में हुआ कि मैं भी गांव छोड़ के चला जाऊं, लेकिन तब उसने निर्णय लिया, नहीं मैं कहीं नहीं जाऊंगा, मैं यहीं रहकर अपने को बदलूंगा, यहीं रह करके बदलूंगा। और जिसके घर से उन लोगों ने भेड़ चुराई थी उसी के घर उसने नौकरी कर ली, मेहनत की, ईमानदारी से मेहनत की, पैसा बचाया और जो भेड़ चुराया था उसका पैसा उसने अदा कर दिया और कमाता चला गया और परिश्रम किया, पैसा बचाता गया, अपने लिए एक छोटी सी जमीन ले ली। ऐसे ही करता चला गया, कमाता गया, बचाता गया। और फिर क्या किया उसने, छोटी सी जमीन थी उसमें अपना वो खुद का कुछ भेड़ रख करके शुरू कर दिया। नौकरी छोड़ दी और खुद भेड़ पालने लग गया। वो तो एक्सपर्ट थे भेड़ की सेवा करने के लिए, तो और वो बढ़िया से करता रहा। भेड़ों की संख्या बढ़ने लगी, फिर नौकर रखने लग गए। फिर क्या किया उसने, भेड़ों की संख्या बढ़ती चलेगी तो उसके जो बाल थे ना भेड़े, वही तो इसको उपयोगिता है। तो भेड़ों के जो बाल होते थे उसको काट करके बेचते थे और जो पैसा आता था तो अपने लिए भी लगाता था और गांव के विकास के लिए भी लगाता था। और भेड़ों की संख्या बढ़ती चली गई और इतनी संख्या हो गई, वहां लिखा क्या है, जब पहाड़ी पर उनके भेड़े चरने जाती थी तो पहाड़ी को देखकर लगता था जैसे पहाड़ जो है ना बर्फ से ढका हुआ है, सफेद सफेद। अब वो पैसा आता था, गांव के भी सहयोग में लगाता था। अब उसने क्या किया, बाल बेचना बंद कर दिया और छोटा सा प्रोजेक्ट उनके निर्माण के लिए, उनके कपड़े बनाने के लिए वो छोटा सा प्रोजेक्ट वही शुरू कर दिया। और अब क्या हुआ, भेड़ों की संख्या थी बहुत ज़्यादा और उसके बाल के कपड़े बनते थे, बिकते थे। अब तो गरीबों को भी सेवा करने लगा। कहीं प्याऊ बनाया, कहीं धर्मशाला बनाया और धार्मिक स्थलों में भी चैरिटी किया, वहाँ भी दान किया, सड़क का निर्माण किया। बहुत कुछ एक प्रकार से गांव का नव निर्माण हो गया, बहुत विकास कर गया। <clears throat> और इस प्रकार से वो भी बूढ़ा हो गया। एक दिन वो गांव अब गांव नहीं रह गया था, एक कस्बा का रूप हो गया था। एक लंबा समय बीता था। वो इंसान फुटपाथ से गांव, सड़क सड़क के में जो फुटपाथ होता है और उधर दुकान होती है, तो फुटपाथ पर वो चलते जा रहा था सुबह सुबह। सामने से एक अजनबी आया और उसके माथे पर लिखा देखा एस टी, और दोनों क्रॉस कर गए। और जब क्रॉस किया तो मन में वो एस टी क्या लिखा है, तो वो तो आगे चला गया। तो वो जिस अजनबी के जब आगे बढ़ गया तो एक दुकानदार झाड़ू लगा रहा था दुकान में। उनसे पूछा, सुनो भाई सुनो, वो आदमी जा रहा है देखो, उसके माथे पर एस टी लिखा है, इसका क्या अर्थ है, इसका क्या अर्थ है? तो वो दुकानदार ने झाड़ू लगाना बंद करके देखा कौन है वो, तो देख के समझ गया, क्योंकि वो दुकानदार उसका क्लास फेलो था, क्लासमेट, उसके साथ पढ़ाई किया था, सहपाठी थे। वो तो समझ गया। और वो कहने वाला था एसटी का मतलब क्या होता है, बताने ही वाला था, एस टी शीप थीप, इतने में रुक गया। और उसने उनके बारे में याद किया, इसने क्या किया था, भेड़ चुराया था, फिर क्या किया, वो सब याद करने लगा, इसने ऐसा किया वैसा किया, और कितना वो गांव का विकास में सहयोग किया, गरीबों के सहयोग किया, तमाम देवालय और धर्मशाला इत्यादि का विकास किया। वो सारी चीज़ें उसके दिमाग में आने लग गई। कुछ देर तक जब ये दिमाग में बात आई तो उसने कहा, अच्छा अच्छा अच्छा, वो एसटी के बारे में पूछ रहे हो, हाँ हाँ, उनके माथे पर एसटी का मतलब क्या है? तो वो आदमी ने क्या किया, दुकानदार ने क्या कहा, एसटी का मतलब होता है संत। क्या कहा? संत। सिर्फ थिप नहीं कहा, क्योंकि इन्होंने अपने जीवन को बदला है, बदलने का निर्णय लिया है। जब एक भेड़ चोर अपने जीवन को बदल सकता है और हम नपुंसक बने बैठे रहते हैं कि हमको बदलने के लिए कोई भगवान आएगा, कोई बुद्ध पुरुष आकर उपदेश करेगा, क्यों?
जब तक हम जीवन में निर्णय नहीं लेते हैं, जीवन में बदलाव की शुरुआत ही नहीं होती है। जब आप निर्णय लेते हैं तभी क्रांति घटित होती है, तभी शुरुआत होती है। उसके बिना तो आप एक्शन में आ ही नहीं सकते। और एक संकल्प भाव होना चाहिए, अब मैं वैसा जीवन नहीं जीऊंगा जैसा अब तक जीते आया है। मैं बदलूंगा और मैं बदल के ही रहूंगा। ये भाव जगता है। और जब अपनी ही गलतियां हमें खाने लगती है, अपनी ही गलतियां हमें कचोटने लगती हैं, और मन में जब संकल्प जगता है तो आदमी बदलता है। आदमी ही तो बदलता है। सोचो तो जरा से, कौन बदलता है? आदमी ही तो बदलता है। आदमी में संभावना बहुत है, हमेशा ध्यान रखो। इसीलिए मनुष्य को स्वतंत्र कहा गया है, स्वतंत्र भूमिका। और स्वतंत्रता का अर्थ है, ये सबसे बड़ा वरदान है मनुष्य के लिए। अन्य पशु पक्षियों जो मनुष्य के अलावा प्राणी हैं, उनसे मनुष्य की जो विशेषता है, प्रकृति की ओर से जो सबसे बड़ी विशेषता क्या है, सबसे बड़ा वरदान है मनुष्य को, वह है मन पसंद के रास्ता चुनने की स्वतंत्रता। मनुष्य मन पसंद के रास्ता का चुनाव कर सकता है और कभी भी, ये ध्यान दीजिए, कभी भी वह अपने जीवन में यू टर्न ला सकता है। देखिए, कोई भी रास्ता, किसी भी रास्ता में आप चलें, वो दो दिशा में जाते हैं। क्या मैं सही कह रहा हूं? जैसे हमारे ये सामने सड़क है, सही है, दो दिशा में, एक जिधर आप मुंह करके जा रहे हैं, लेकिन पीछे भी तो है, पीछे भी तो है, तो क्या आप मुड़ नहीं सकते हैं? कभी भी मुड़ सकते हैं। और उसके लिए क्या बहुत पढ़ने लिखने की जरूरत है? क्या बहुत उसके लिए धन की जरूरत है? जीवन बदलाव के लिए पढ़ना लिखना कोई जरूरी नहीं है, धनी होना कोई जरूरी नहीं है। अनपढ़ से अनपढ़ आदमी भी जिस दिन चाहे जीवन में बदलाव ला सकता है, जिस दिन चाहे वो मुड़ सकता है। और जिस दिन उसने मुड़ा, दिशा बदल गई। गुरुदेव जी कहा करते थे, कई बार सुने होंगे, उल्टा का उल्टा सीधा होता है। कभी सुने होंगे उनकी पंक्तियां कहते हुए उन्हें, यमते उलट भय हैं राम, सुने हैं ना? दुख बिन से सुख कियो विश्राम। जब इस पूरे पद पर कहते थे तब गुरुदेव जी कहा करते थे, कि उल्टा का उल्टा सीधा होता है। अभी तक के जो हमारे क्रियाकलाप थे वो हमारे लक्ष्य के अनुकूल नहीं थे, हमारे जीवन निर्माण के अनुकूल नहीं थे, तो उल्टा ही था, था। जब उलट गए तो सीधा हो गया, सीधा हो गया। अब निर्माण की ओर में अब हम वैसा नहीं सोचेंगे जैसा अब तक सोचते आए हैं। अब हम वैसा नहीं बोलेंगे जैसा अब तक बोलते आए हैं, और अब वैसा नहीं करेंगे जो अब तक करते आए हैं। ये संकल्प जब आप लेते हैं और संकल्प के साथ में एक उस पर जैसे पहरेदारी, एक चीज बताऊं, वो संकल्प का मतलब समझ रहे हैं मैं क्या कहना चाहता हूं? वो विचार जो आपने लिया वो क्या है? इसका मतलब है आपने बीज रोप दिया। ध्यान दीजिए, बीज रोप दिया। एक लेखक जिनकी पुस्तक जिन्होंने लिखा है, आपकी जिंदगी सिर्फ एक मिनट में बदल सकती है। पुस्तक में लेखक का नाम है विली जाली, कभी अवसर मिले तो पढ़िए। आपकी जिंदगी सिर्फ एक मिनट में बदल सकती है। पहली बार तो जब मैं पुस्तक को देखा बुक स्टॉल में, शायद मैं किसी पुस्तक स्टॉल में गया कि किसी लाइब्रेरी में कहीं ऐसा कुछ, लाइब्रेरी में नहीं, आ, कोई ऐसा प्रेस था जहाँ गया था आ, प्रकाशक के यहाँ। तो पहले मन में हुआ कि कैसी बात कह रहे हैं ये, एक मिनट में कैसे जिंदगी बदलेगी, ये सब कैसे लिखते हैं। लेकिन मन हुआ कि कुछ तो होगा, ले लिया, पढ़ने लगा। और जब पूरी पुस्तक पुस्तक मैंने पढ़ ली तो मुझे भी स्वीकारना पड़ा, बात सही कहता है ये, आपकी जिंदगी सिर्फ एक मिनट में बदलती है, सच है। और वो बदलती है, इसका मतलब है जिस क्षण आप निर्णय लेते हैं, मैंने अभी कहा ना, कहाँ से आ रहे थे ये महत्वपूर्ण नहीं, कहाँ जाना है, कहाँ जाना है। और या मान लो आप अच्छे, आपने अच्छा जीवन अब तक जिया, लेकिन आज सोचते हैं कोई मतलब नहीं है ये सदाचार और बहुत नैतिकता का जीवन, ईमानदारी करते करते ठीक से हमारा जीवन भी गुजर नहीं होता है, छोड़ो इन बातों को। देखो ना, जो बेईमानी बदमाशी करते हैं वो कितना सुखी से हैं। बस हो गया, आज से मैं ये करूंगा, आज से मैं शराब पीना शुरू करता हूं। क्या हो गया? आप कदम कहाँ दे रहे हैं, कहाँ उठा रहे हैं? और एक शराबी क्या सोचता है, एक गलत करने वाला क्या सोचता है? नो, क्या अपमानित जीवन जीना, न परिवार में सम्मान है, न समाज में सम्मान है, न आत्म प्रतिष्ठा है, क्या मतलब है इस प्रकार से अपमानित जीवन जीना, मुझे बदलना है। और उसने कहा छोड़ता हूं मैं इन सब चीज़, एक नया जीवन शुरू करूं। और उसने क्या किया, इस सबको छोड़ करके मैं सत्संग से जुड़ूंगा, मैं अच्छे लोगों से जुड़ूंगा। जैसे ही कदम, मैं एक चीज कहना चाहता हूं, जिस दिन अच्छा आदमी भी निर्णय लेता है, उसने कहा अब कल से मैं चोरी करूंगा, तो आप जानते हैं क्या हुआ? निर्णय लेने के पहले जो वो था, निर्णय लेने के बाद अलग हो गया, वो बदल ही गया उस समय। इसी प्रकार से एक गलत आदमी निर्णय लेता है अच्छा करने का, तो जैसे निर्णय लिया उस निर्णय के साथ ही अब वह नहीं रह गया जो निर्णय लेने के पहले था, अब वो अलग आदमी हो गया, अलग आदमी हो गया। तो वो मैंने कहा कि वो बीज है। अब क्या करना है, केवल बीज बो देने से काम नहीं चलता है, फिर उसकी सेवा करनी पड़ती है, है ना, सेवा करनी पड़ती है। ऐसे ही उस संकल्प के साथ में आपको सहयोग करना पड़ेगा, ऐसे ही सिस्टम देना पड़ेगा जीवन में, तो फिर जीवन बदलता चला जाता है। और जीवन का मिलना और जीवन को बनाना दोनों अलग-अलग होते हैं, ये तो मैंने कई बार कहा। जीवन का मिलना और जीवन को बनाना, देखो मिलना पर्याप्त नहीं है, मिलना पर्याप्त नहीं है, आपको उसको बनाना है। जैसे एक अनगढ़ पत्थर मिल गया, अनगढ़ पत्थर तो मिल गया, अब उसमें संभावना तो है मूर्ति बनने की, अब आप बनाएं, संभावना को वास्तविकता में बदलने का काम करना होता है। ऐसे ही मनुष्य का जीवन मिलने का मतलब है संभावना का मिलना। एक संभावना, एक अवसर, एक अपॉर्चुनिटी है, एक अवसर मिला है। वह अवसर जो पशु पक्षियों को नहीं है, कीड़े मकोड़ों को नहीं है, वो आपको है, आपको। उस संभावना को वास्तविकता में बदलना, बदलना, जिसमें मैंने कहा ना, उस पत्थर में संभावना है, उस लकड़ी में संभावना है जिसमें अब सुंदर फर्नीचर बन सकता है। सोने का एक बिस्किट, सोने का एक टुकड़ा है, उसमें संभावना है हार बनने की, उसमें संभावना है अन्य आभूषण बनने की, लेकिन केवल उस संभावना तक रहने लग जाए। बीज में संभावना है वृक्ष बनने की, वृक्ष बीज में संभावना है, मतलब यह हुआ उस बीज में वृक्ष छिपा है। अब उसको, उस वृक्ष को बाहर लाना है। अब कोई ये करे चलो उस बीज को पकड़ ले और किसी दो पत्थरों के बीच रखकर रगड़ दे, कहाँ है दिखाओ वृक्ष? नहीं, ऐसा नहीं होता है। उसका एक सिस्टम होता है। बीज से वृक्ष को बनने में एक सिस्टम होता है। वही सिस्टम हमारे जीवन में भी है। क्या है? इस संभावना को वास्तविकता में बदलने के लिए एक प्रोसेस है, एक सिस्टम है, उसको लागू करना पड़ेगा। और जब लागू करते हैं तो वृक्षाकार हो ही जाता है। वो लकड़ी जो अनगल लकड़ी दिख रही थी, उबड़ खाबड़ दिख रही थी, किसी कलाकार के हाथ में लगकर बढ़ई के हाथ में सुंदर फर्नीचर के रूप में, वही है, वही अनगढ़ पत्थर है। अब जो पूजा योग्य मूर्ति बन गई, वही कपड़े सीधे सपाट हैं, एक दर्जी के हाथ में लग करके सुंदर सूट के रूप में निर्मित हो गया। हर चीज जो उबड़ खाबड़ अनगढ़ है, लेकिन कब तक? जब तक कलाकार के हाथ में न लगा हो। और जैसे ही कलाकार के हाथ में लगा, उसकी आकृति, उसकी प्रकृति, उसकी गुणवत्ता सब बदल गया। आप अपने जीवन के कलाकार हैं, आप अपने जीवन के निर्माता हैं। आप अपने जीवन को निर्मित कर सकते हैं और जैसा चाहें वैसा, जैसा चाहें वैसा। अच्छा, मान लो आपने अच्छे के लिए निर्माण नहीं किया, अच्छे की ओर नहीं उठाए कदम, तो क्या होगा? वो नीचे की ओर ही जाएगा। इसका नियम है, ये भी सच है, ये भी समझ लीजिए आप। क्या कहना चाहता हूँ, स्थिर और एक स्थिरता का मामला नहीं होता। या तो आप प्रगति कर रहे हैं या तो आप अपनी अवनति कर रहे हैं। मतलब आप बेहतर बन रहे हैं। यदि आप बेहतर नहीं बन रहे हैं तो आप बदतर बन रहे हैं। ये कठोर है लेकिन सच है ये। जैसे साइकिल, साइकिल होती नहीं पैडल मारने वाली बाईसाइकिल, तो बाईसाइकिल में आप बैठ जाएं, बैठ जाएं ऊपर और हैंडल पकड़ लें, पैडल पर पैर रख लें, क्या करना होगा? चलते रहना पड़ेगा। और कहीं आप कहें नहीं थम जाएंगे, धड़ाम से गिर जाएंगे। आगे बढ़ना, आगे बढ़ना सही है। आप कब तक बैठे रह सकते हैं? जब तक आप आगे बढ़ते रहें साइकिल में, और जैसे ही रुके कि आप धड़ाम से गिरे, ये नियम है। ऐसे ही आप यदि प्रगति नहीं कर रहे हैं तो अवगति कर रहे हैं, आप अपने समय को बर्बाद कर रहे हैं। एक दिन आपने अपने उत्थान के लिए काम नहीं किया तो आप एक ऐसा दिन खो दिया जो आपके जीवन में कभी लौट कर नहीं आने वाला है, कभी नहीं आने वाला है। <clears throat> रोज अवसर मिलता है, अद्भुत है ना, मैंने इसलिए स्वतंत्रता की बात कही है। रोज सूर्य निकलता है, एक दिन मिलता है आपको, आज के दिन को कैसे जीना है।
ये आप सुबह ही तय कर लो ना, सीधी सी बात है। आज के दिन को कैसे जीना है? दुखी होकर के जीना है, उलझ करके जीना है, लड़ते झगड़ते जीना है, कैसे जीना है? प्रसन्न होकर के जीना है, आनंदित होकर के जीना है, सहयोगपूर्ण होकर के जीना है, प्रेम करते हुए जीना है, कैसे जीना है? आप पर निर्भर है। एक दिन मिला, हर दिन, हर दिन मिलता है। मैंने कहा ना अभी, मान लो कई दिन आपके खराब हो गए। मैं इसको एक उदाहरण से बताऊं। एक कापी है, कापी, और उस कापी में आप, आ, आपके पास कलम भी है, और क्या किया आपने, उसमें आड़ी तिरछी लकीर गोल गोल ऐसा वैसा वैसा, बस कुछ भी कुछ भी करते हुए कई पन्ने भर दिए, कई पन्ने भर दिए। इसके बावजूद आपके लिए अगला पन्ना फ्रेश, अभी भी फ्रेश पन्ना बचे हैं। भले ही कई पन्ने आपके खराब हो गए, जो आगे पन्ना है ना, आगे वाला पेज, वो फ्रेश है। आज इस समय निर्णय लेकर के उसमें आप सुंदर कविता लिख सकते हैं, सुंदर कोई विचार लिख सकते हैं, सुंदर कहानी लिख सकते हैं, और एक काम कर सकते हैं, जो भी आपने आड़ी तिरछी कुछ भी आ, ऐसे वैसे उसको कहले वैसे भी कुछ भी दाग गोद डाले हैं पन्नों को, उसे आप सेलोटेप लगा दीजिए, सेलोटेप लगा दीजिए या फिर स्टेपलर से बंद कर दीजिए। और अब क्या होगा जानते हैं, जब भी आप कॉपी खोलेंगे तो वही फ्रेश पन्ना जहां आपने कविता लिखी है, जहां उसने आपने एक लेख लिखा है, जहां आपने कहानी लिखी है, आप वहां पढ़ने लगेंगे। मेरा कहने का मतलब है, एक पूरी कॉपी है जीवन, और प्रतिदिन का मतलब प्रति पन्ने। आप आज तक के जो दिन बीते हैं उस पन्ने को आपने मान लो खराब ही कर दिया है, लेकिन आने वाला दिन फ्रेश मिलेगा, फ्रेश मिलेगा। अब आप उसमें क्या लिखना चाहती हैं, इसलिए तो मैं कह रहा हूँ आप कौन सा कदम अब उठाने वाले हैं, अब तक क्या रहे ये तो भूल ही जाओ, अब कहाँ, अब कहाँ के लिए कदम उठा रहे हैं। यदि आपने निर्णय लिया मैं जीवन को कल्याण की ओर ले जाऊंगा, आत्मोन्नति की ओर ले जाऊंगा, बस काम शुरू हो जाएगा। अब बात यहाँ पर हुई कैसे करें, इस पर चर्चा करूं मैं कि देखिए, कोई भी काम भीड़ में नहीं होता है। कोई भी काम का मतलब है जो बेहद महत्वपूर्ण है वह।
किसी ने सत्य का अनुभव किया, वो भीड़ में नहीं किया। कोई भी वैज्ञानिक अनुसंधान हुए, हुए हैं, कोई भी, वो भीड़ में नहीं है। भीड़ का मतलब समझ रहे हैं, भीड़ हत्या कर सकती है, आगजनी कर सकती है, लेकिन भीड़ सत्य का अनुभव नहीं कर सकती है। सत्य का अनुभव कोई व्यक्ति करता है, कोई अच्छा काम कोई व्यक्ति करता है, और वो व्यक्ति करता है, कोई कविता लिखता है, भीड़ नहीं, व्यक्ति लिखता है, और अकेले में। कोई लेख लिखता है अकेले में, कोई समाधि में समाधि को उपलब्ध होता है, भीड़ नहीं, व्यक्ति, और व्यक्ति अकेले में। अकेले में होना सीखें। मैं ये कहना चाहता हूँ, आप अपने लिए समय निकालें, निजी समय खुद के लिए ना, खुद के लिए, परिवार के लिए भी निकालना ज़रूरी है, समाज के लिए भी निकालना ज़रूरी है, कार्य क्षेत्र के लिए भी आपको काम समय निकालना होगा। उन सबसे समय बचा करके ऐसा आप अपना जीवन का सिस्टम बनाइए, ऐसा टाइम टेबल निर्धारित करिए कि 24 घंटे में कुछ समय अकेला होना शुरू कर दीजिए, अकेला होना शुरू कर दीजिए। और उस अकेलेपन में जब आप अकेले होंगे, वहीं पर जीवन का निर्माण करना है। समझ रहे हैं ना मैं क्या कहना चाहता हूँ? बिल्कुल सरल है ये बात को समझना। वहीं पर जैसे ले लिए छीनी हथौड़ी और गढ़िए अपने आप को, तो बाहर से तो छीनी हथौड़ी लेने की कोई बात ही नहीं है, आपके पास तो औजार हैं। तो आपको क्या करना है, आप जैसा जीवन चाहते हैं, जैसा चाहते हैं वो उसी समय बनाना है। और यदि ऐसा नहीं किए तो क्या होगा, एक पुराना ढर्रा चलता रहेगा। आदतों को बदलना है, स्वभाव को बदलना है, तो आपको अकेले में बदलना पड़ेगा। जिस समय आप, कई बार होता क्या है, कई बार गलती होने के पश्चात आप अफसोस करते हैं, पछताते हैं, लेकिन जब फिर से अवसर आता है तो फिर गलती करने लगते हैं, संकल्प लेते हैं, क्योंकि आप मन से सोच तो रहे हैं, वाणी से सोच तो रहे हैं, संकल्प भी ले रहे हैं, लेकिन अभी भाव जगत में परिवर्तन नहीं हुआ है। तो क्या होगा, जैसे कोई दीवार पर लिखवा दे क्रोध करना बुरा है, और कहता भी है क्रोध बिल्कुल गलत है, लेकिन क्या क्रोध छूट जाता है इससे? क्रोध छूट जाता है? नहीं छूटता है इससे। क्यों? अभी जो अंतर में है ना, वहाँ काम नहीं हुआ है, वहाँ काम नहीं हुआ है। और वो काम अकेले होगा, वो कैसे करना है इस पर थोड़ा सा ध्यान दे। वो कैसे करना है, जब आप अकेले में हों, उस समय जैसा आप जीवन चाहते हैं उस समय बनाइए। बनाइए का मतलब है वैसा आप होने, वैसा जिए आप उस समय, वैसा जिए। इसका मतलब ये हुआ कि आप ये देखें, क्या देखें कि कब कब मुझे क्रोध आता है। ये एक तो अनुसंधान करना हो गया, कब कब आता है, किस परिस्थिति में आता है। किसी, कोई ऐसा व्यक्ति है जिसके शब्द मुझे अनसुहाते लगते हैं, या इस प्रकार का सिचुएशन होता है घर में, बाहर, ऑफिस में, कार्य कहीं भी जाता हूँ और ऐसी सिचुएशन पर मैं अपने आप को रोक नहीं पाता हूँ, चिल्ला लेता हूँ, वो करता हूँ, या फिर भोजन ही कुछ बना और भोजन मनपसंद का नहीं रहा, घर के ही लोग हैं जिनको मैंने काम के लिए कहा वो काम नहीं किए या किए तो गलत किए, बस मैं भन्ना जाता हूँ, मैं चिल्लाने लगता हूँ। ऐसा होता है। तो जब आपको पता है कि आपने अतीत में कब कब क्रोध किया, कब आपसे गलतियां हुई, आपको पता है, तो क्या करना है उस समय अकेले में, उस अकेलेपन में उस परिस्थिति को फिर से ख्याल करिए, अर्थात मन की आंखों से देखिए, मन की आंखों से देखिए। अकेले में बैठ गए और बिल्कुल अकेले में, और उसको स्मरण करिए किस सिचुएशन में मैं, आ, ये स्थिति आती है। चूँकि अभी आप होश में हैं, वहाँ तो आप रिएक्शन करते हैं सीधा, ऐसा हुआ रोक नहीं पाते, फट से जवाब दे देते हैं। लेकिन इस समय आप क्या कर रहे हैं, नहीं अभी मुझे ठीक करना है उसको। तो क्या करेंगे, उस आदमी, कोई आदमी, कल्पना करिए कोई एक आदमी है जिनके शब्द जो बोलता है ना तो इतने खराब लगते हैं कि मुझे रुक नहीं पाता हूँ, मैं, मैं जवाब देने लगता हूँ, चिल्लाने लगता हूँ, ऐसा होता है। तो क्या करना है, वो आदमी आया आपके सामने और उसने कुछ बोला और ऐसा बोला जो ठीक नहीं था, लेकिन आप होश में हैं ना बिल्कुल, और क्या कर रहे हैं उसके बावजूद अपने को क्या करते हुए देखें, बहुत शांत। और उत्तर भी जब देना हो तो कैसे उत्तर दे रहे हैं, बड़े मीठे शब्दों में। ये आप करिए, ये आप करिए। या फिर घर में सास बहू है, कल्पना करिए, या पति पत्नी है, आपको लगता है ना सास जब ऐसा बोलती है, वैसी बोलती है तो मैं बहुत नाराज़ हो जाती हूँ या हो जाता हूँ। तो ख्याल करिए, सास को ही ख्याल करिए, ऐसे ऐसी क्रिया होती तो मुझे ऐसा लगता है। शांत बैठ गए, सास के उन क्रियाकलापों के बावजूद मैं शांत हूँ, मैं मीठे शब्दों उत्तर दे रहा हूँ। अच्छा, मैं एक चीज़ और बता दूँ, कब होगा ये? क्या सचमुच आप बदलना चाहते हैं? पहली बात तो ये है, देखिए ऐसे तो नहीं होगा, ये मुझे पहले कहना था। क्या सचमुच आप बदलना चाहते हैं? और बदलना चाहते हैं तभी कर पाएंगे, और नहीं बदलना चाहेंगे तो यदि उनका ख्याल आएगा ना, फिर क्रोध से भर जाएंगे आप। ये ध्यान दीजिए, ये बहुत सावधानी की बात होती है, क्योंकि एक तरफ खाई है और दूसरे तरफ ऊंचाई है।
खाई में भी गिर सकते हैं आप। असावधानी किए तो फिर से नकारात्मक जैसे याद आई और आप नकारात्मकता से भर जाएंगे। लेकिन आपका संकल्प कैसा है, आपका निर्णय कैसा है? नहीं, मुझे इन विकारों से अलग होना है, इन आदतों से ऊपर उठाना है। अब मैं वो नहीं उलझने वाला, अब मैं नहीं वह झुंझलाने वाला, अब मैं वह नहीं क्रोध करने वाला, मैं शांत स्वभाव वाला होना चाहता हूँ। ये जब संकल्प आएगा तब उसकी याद करके भी आप उस समय शांत रह सकेंगे। हो सकता है थोड़ा फुस्क लगे, लेकिन अगले दिन फिर आप तैयार होकर के आते हैं, नहीं, फिर शांत, फिर शांत, फिर उत्तर मीठे, फिर उत्तर मीठे। ऐसा आप एक दिन, दो दिन, दस दिन, बीस दिन, तीस दिन ऐसा करते हैं। समझ रहे हैं मैं क्या कहना चाहता हूँ? तो क्या होगा, आपने अभ्यास किया। देखो, किसी चीज़ की कोशिश मत करो, प्रयास से काम नहीं चलता है। आप कहेंगे, आप तो कहेंगे ना, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती है। <laughs> बात सही है, लेकिन कब तक कोशिश करते रहेंगे? मैं एक चीज़ बताऊं, कोशिश करने वालों को इनाम नहीं मिलता है, इनाम तो परिणाम लाने वालों को मिलता है। सही है ना? परिणाम लाने वालों को मिलता है। कोशिश कर रहे हैं, इसका मतलब है आपने असफलता के लिए क्षमा मांगने के लिए गुंजाइश बचा के रखे हैं। आप क्या करूं जी, मैंने कोशिश तो बहुत की, यही है ना, यही है ना। आप अपने को बचाना चाहते हैं। अभ्यास, अभ्यास से परिवर्तन होगा। मैं क्या कह रहा हूं, आप उसका अभ्यास करिए जो होना चाहते हैं। शांत होना चाहते तो शांति का अभ्यास करिए, अक्रोधी होना चाहते तो अक्रोधी का, मीठे शब्द बोलना चाहते तो मीठे शब्द का अभ्यास करिए। अभ्यास उसका करना पड़ेगा। मान लो आप एक अच्छा पुत्र, अच्छा पिता बनना चाहते हैं तो क्या करना पड़ेगा? अकेले में बैठ गए, शांत, और अपने आप को चारों तरफ से छोटे-छोटे बच्चों से घिरे हुए देखें, और बच्चे अपने अनुसार वो बोल रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, बहुत सी मांगे उल्टा पुल्टा कर रहे हैं, उसके बावजूद आप अकेले में बैठे बैठे उनको देख रहे हैं। कल्पना विजुलाइज करिए, कल्पना से क्या कर रहे हैं, इसके बावजूद मैं बच्चों को बहुत मीठे शब्दों में उत्तर दे रहा हूँ, उनके साथ खेल रहा हूँ, उनको मुस्कुरा रहा हूँ, उनके साथ में सब कुछ बढ़िया कर रहा हूँ। ऐसा आप अभ्यास एक दिन, दो दिन, दस दिन, बीस दिन कर रहे हैं, कई दिनों तक ऐसा आपने अपने आप को निर्मित किया है। और बीस दिन, चालीस दिन तक के आपने अभ्यास किया तो जानते हैं क्या होगा? सचमुच जब बच्चों के साथ आना होगा ना, आप फिर वह चूंकि बन चुके हैं, बन चुके हैं भीतर से, आप बाहर भी वो करेंगे, बाहर भी वो करेंगे। अभ्यास में क्यों कह रहा हूँ? अभ्यास इसलिए कह रहा हूँ, कोई भी ओलंपिक प्लेयर, कल्पना करिए, ओलंपिक में जाने के पहले कितना अभ्यास किया रहता होगा, कल्पना कर रहे हैं आप?
जबकि कोई कंपटीशन नहीं है, बिना कंपटीशन के, बिना प्रतिद्वंदी के क्रिकेट मैच वाले लोग भी नेट पे अभ्यास करते हैं। वहाँ कोई मैच नहीं होता है, नहीं होता है, लेकिन करते हैं, करते हैं। पंद्रह सेकंड के प्रदर्शन के लिए पंद्रह साल मेहनत करते हैं, समझ रहे हैं ना, तब कोई मेडल ला पाते हैं देश के लिए और अपने लिए। हमने कितना अभ्यास किया है। मैं गुरुदेव जी की एक पंक्ति बताऊं, उन्होंने क्या लिखा है, जब नित्य रहना चाहते हो स्वयं अकेले आप ही। फिर से याद करिए मैं क्या कहना चाहता हूँ। गुरुदेव जी की पंक्ति है, जब नित्य रहना चाहते हो स्वयं अकेले आप ही, तो आज से ही हो अकेले, आज से ही हो अकेले, सब मिटे परिताप ही। मान लो कोई साधक चाहता है कि मैं मोक्ष का अनुभव करूं, मैं निर्वाण का अनुभव करूं, मैं गहरी शांति का अनुभव करूं। आप मोक्ष के लिए तो आए हैं, मोक्ष ही तो चाहते हैं, तो मोक्ष कब मिले? मोक्ष में क्या होगा? सोचिए, मोक्ष में क्या होगा? मोक्ष का मतलब पूरा छुटकारा। किससे छुटकारा? सबसे, सबसे। कितने दिन तक के छुटकारा? कितने दिन तक के मोक्ष चाहिए? दो साल, चार साल, सौ साल? समझ रहे हैं ना क्या कहना चाहते हैं? परिभाषा क्या है अपने सिद्धांत की? सदा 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 सदा। फिर गुरुदेव जी की पंक्ति फिर याद करिए, जब नित्य रहना चाहते हो, मोक्ष में हमेशा हमेशा अकेले रहना चाहते हो, आज कितने घंटे अकेले रह पाते हो? आज कितने घंटे अभ्यास कर पा रहे हो अकेले होने का? नहीं कर पा रहे हो। अकेले होने का अवसर मिलता भी है, या तो मोबाइल हाथ में ले लेंगे, या टीवी खोल लेंगे, या लोगों से बातचीत करने लगेंगे। अकेले करते ही कहाँ है भगवान? मोक्ष की आशा मत करिए, मत करिए। भीड़ की आशा कर सकते हैं आप, धन की आशा कर सकते हैं, मोक्ष की आशा मत करिए, शांति की आशा मत करिए। अभी तो अभ्यास सर है अशांति का, अभी तो किसी की याद आई मन बड़बड़ा रहा है, बदले का भाव जग रहा है। अभ्यास किसका हो रहा है? बड़बड़ाने का। अभ्यास किस, किसका हो रहा है? द्वेष का। अभ्यास किसका हो रहा है? क्रोध का। वही अनुभव होगा, उसी का अनुभव होगा, आप वही करेंगे फिर। लेकिन आपको उलटना है। उलटने का मतलब है अब जैसा चाहते हैं। क्या सचमुच आप शांत होना चाहते हैं? क्या सचमुच आप क्रोध से ऊपर उठना चाहते हैं? क्या सचमुच आप में विनम्रता जगे? क्या सचमुच आप में, आपके वाणी से मीठे शब्द निकले, प्रेम के शब्द निकले? तो आपको अकेले में उसका अभ्यास करना पड़ेगा। ये तभी तो बात कही गई, करत करत अभ्यास ते जड़मती हो सुजान। अभ्यास हमने किया ही नहीं है। मैंने कहा ना, पंद्रह सेकंड ओलंपिक में पंद्रह सेकंड के प्रदर्शन के लिए पंद्रह साल मेहनत करते हैं। एक उदाहरण बताऊं, एक उदाहरण बताऊं, आ, नाम सुने होंगे आप लोग, आप लोग आ, पब्लो पिकासो, विश्व प्रसिद्ध चित्रकार पब्लो पिकासो। पिकासो के बारे में मैंने पढ़ा है कि दो ग्राहक आ गए और चित्र एक था उनके पास में, तो उसने क्या किया, बीच से काट दिया और दोनों को दे दिए। बीच से काटने के बाद में दोनों चित्र पूर्ण थे। इतने कमाल के थे वो इंसान <laughs> पब्लो पिकासो, इतना विश्व प्रसिद्ध वो चित्रकार। एक दिन वो कहीं जा रहे थे, तो जब सुंदर दृश्य दिखता है कलाकारों को तो वो रम जाते हैं। उसने कहा नहीं, यहाँ थोड़ा देर रुकूंगा, और वो सुंदर दृश्य को निहारने लगा। और सबकी कल्पना होती ना, इमेजिन शुरू हो जाता है उनके अंदर में। तो वो बस मस्त घूम रहा था। इतने में एक लेडी आई, उसने कहा कि ये तो लगता है पिकासो है। उसने कहा कि आ, सर आप पिकासो हैं? कि हाँ। ओह, आपको पता है मैं आप कितना बड़ा फैन हूँ आपका, आप कितने अच्छे कलाकार, कितने बड़े कलाकार हैं। तो कहा कि पिकासो, पहली बार आपसे मिलना हुआ है, मैं अपने आप को कितना मैं भाग्यशाली या अपने आप को बहुत बड़ा भाग्य मानता हूँ कि जो आपसे मिलना हुआ। लेकिन पिकासो, मेरा निवेदन है, आप मुझे कुछ दीजिए अपनी ओर से, कुछ चिन्ह आपको, आपकी ओर से मुझे मिलना चाहिए ताकि मैं बता सकूँ कि मैं पिकासो से मिला। उसने कहा कि मेरे पास तो कुछ नहीं है, कुछ भी तो नहीं है, हाथ पैर लेकर के आया हूँ। नहीं, मुझे कुछ तो चाहिए आपकी ओर से। पिकासो परेशान, तो देखा बाजू में एक स्टोर है, वहाँ गया, एक कागज़ लिया और स्केच पेन लिया, और उस कागज़ में उसने स्केच पेन से 30 सेकंड ऐसा स्केच बनाया, 30 सेकंड। और क्या कहा, ये आप रख लो, मेरी ओर से गिफ्ट है, और इसकी कीमत 10 लाख रुपये। क्या लगता है आपको? क्या कहा? 10 लाख रुपये। तो विश्वास ही नहीं हो, 10 लाख रुपये। हम्म, ठीक है, चले आए। अब उनको तो विश्वास था नहीं, तो वहाँ चली गई वो जहाँ पर चित्र बेचे और खरीदे जाते थे, कला का जहाँ पर मूल्य होता था। वहाँ जाके पता किया तो लोगों ने कहा 10 लाख रुपये इसके हैं कीमत, इस कला इस स्केच के। उसने कहा बेचना ही, ले आई वो। और वो सर्च करने लगी पिकासो आज कहाँ है, तो किस हाल में उनका कार्यक्रम है। वो पहुँच गई अगले दिन। और जब उनका स्पीच ख़त्म हुआ, वो पहुँच गई मंच तक और कहती हैं पिकासो पिकासो पहचाना? हाँ हाँ पहचान गया, कल मिली थी ना, हाँ मैं पहचान गया। पिकासो एक बात बताऊं, आपने जो स्केच बनाया था 30 सेकंड के लिए, 30 सेकंड में सचमुच 10 लाख रुपए के। हाँ मुझे पता है, तभी तो मैंने कहा था, मुझे पता है, मैंने बनाया है, 10 लाख रुपए की है। उसने कहा पिकासो कमाल के हैं आप, एक काम करिए मुझे सिखा दीजिए, न 10 लाख रुपया मिले तो कुछ लाख तो रुपये मिल जाएंगे, कुछ हज़ार तो मिल जाएंगे, तो 30 सेकंड बना करके मुझे सिखा दीजिए। तब पिकासो ने क्या कहा पता है, वो महत्वपूर्ण है उनका कहना, 30 सेकंड स्केच में इसका, इसमें बनाने, स्केच करने के लिए, कुछ डिजाइन देने के लिए, चित्र बनाने के लिए 30 साल मैंने मेहनत की है। कितने साल? 30 साल। और आप और हम जीवन निर्माण में कितने साल दे रहे हैं? और फिर शिकायत करते हैं, क्या बताऊं मेरा मन शांत नहीं होता है, क्या बताऊं मेरे मन में दुख है, मैं अशांत हूं, मैं दुखी हूं, मैं पीड़ित हूं, मैं संघर्ष में हूं, परिवार में लड़ाई है। क्या आपने अपने को निर्मित करने का प्रयास किया है? काम किया, अभ्यास ही नहीं किए हैं। इसलिए शिकायत मत करें। क्या करें? अभ्यास, वह बनने का जो होना चाहते हैं। और वो कब होगा? अकेले में। अकेले में, अकेले में जब आपने सोचा ऐसा मुझे करना है, मतलब विकट परिस्थिति आने पर मैं कैसे, मैंने कहा ना, कई बार कहा, एक होता है रिएक्शन, दूसरा होता है रिस्पांस। फिर से कह रहा हूँ, एक होता है रिएक्शन, दूसरा होता है रिस्पांस। रिएक्शन का मतलब होता है, प्रतिक्रिया का मतलब होता है बिना सोचे समझे उत्तर देना, और रिस्पांस का मतलब है सोच समझ करके। जैसे किसी ने मुझे प्रेम से बोला, मैं भी प्रेम से बोल दिया। किसी ने कटु बोला तो मैं भी कटु बोल दिया। ये जैसे को तैसा। अब थोड़ा बदल दीजिए। क्या बदलना है? अभी तक कहते क्या आए हैं, जैसे को तैसा, यही तो होता है ना। अब बदल दीजिए, क्या कहना है? जैसे को वैसा। क्या कहना है? जैसे को वैसा। वैसा का मतलब उसने जैसा भी किया, लेकिन मैं वैसा करूंगा उनके साथ में जैसा मैंने करने को सोचा है। अर्थात कोई जब चिल्लाए तब मुझे कैसे उत्तर देना है, कोई क्रोध करे तो कैसे उत्तर देना है, कोई गाली दे तो कैसे उत्तर देना है। क्या मैंने अपने को बनाया है ऐसा? क्या मैंने निर्णय लिया है इसको? नहीं, कोई निर्णय नहीं। जब निर्णय नहीं लिया तो क्या होगा? वही होगा जो आज तक करते आए हैं। आज तक करते आए हैं उसे आप दोहराएंगे, लेकिन अब तो यहाँ पर साधना करके उस चेन को तोड़ना है, उस श्रृंखला को तोड़ना है जो आज तक करते हैं, उस आदत को बदलना है जो आज तक करते आए हैं। एक नई आदत का निर्माण, नए जीवन का सूत्रपात करना है, और वो आपको अकेले में करना पड़ेगा। एक उदाहरण दूं, जैसे मैं रेलवे स्टेशन गया और रेलवे स्टेशन जब पहुंचा तो आ, पता चला कि 2 घंटे ट्रेन लेट है। अब मैंने क्या किया, 2 घंटे लेट है, अब मन क्या किया, आदत है ये करने की, ये रेलवे वाले लोग किसी की सम, कीमत, समय की कीमत ही नहीं समझते हैं। जब देखो तब ट्रेन को लेट कर देना, कुछ भी कर देना, कैंसिल कर देना, कुछ तो ख्याल करना चाहिए, कितने ज़रूरी काम से कोई जा रहा हो। और पूरे रेलवे विभाग को गाली दिया, अंदर वाला मन बड़बड़ा रहा है ना, और रेलवे विभाग को नहीं, पूरी मिनिस्ट्री को, यहाँ तक कि पीएम तक चला गया। पूरे कर्मचारी भ्रष्ट हैं, कभी ख्याल ही नहीं करते हैं, जब क्या करते हैं, समय से ट्रेन नहीं चला पाते हैं, पैसा ज़रूर लेंगे और टिकट कर पैसा का वो बड़ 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 बड़बड़ा रहा है, अशांत अशांत। क्या इस प्रकार बड़बड़ाने से ट्रेन जल्दी आएगी? क्या लगता है आएगी? नहीं आने वाली है। लेकिन मैं अंदर अंदर उद्वेगित और परेशान हूँ। एक तरीका। एक दूसरा तरीका, दूसरा तरीका क्या है? मैं सु-, सुना ट्रेन 2 घंटे लेट है, मैंने कहा अच्छा 2 घंटे लेट है, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, कहीं पर बैठने की जगह, कहीं कुर्सी सीट खाली है, खोज लिया। तब क्या किया, वहाँ जाके बैठा, आंख बंद करके शांत, ठीक है 2 घंटे। क्या किया, पुस्तक निकाल लिया और पढ़ने लगा, या फिर मोबाइल निकाल लिया, कोई भजन सुना, कोई प्रवचन सुना, कोई यूट्यूब में सं-, अच्छे से कोई इन्फॉर्मेशन सुना, और शांत, कोई बात नहीं, 2 घंटे लेट है, शांत। या तो पुस्तक पढ़ के समय बिताया, शांत रखे, लेकिन बड़बड़ाया नहीं, मन बड़बड़ाया नहीं, बस स्वीकार। तब भी ट्रेन जल्दी नहीं आने वाली है। लेकिन कौन तरीका अच्छा है, पहले वाला या दूसरा वाला? पहले वाला या दूसरा वाला? मैं समझता हूँ दूसरा वाला ही पसंद करेंगे, सही है ना? <laughs> दूसरा वाला ही पसंद करेंगे। लेकिन क्या सचमुच हम ऐसा कर पाएंगे? क्यों नहीं कर पाएंगे? ये तब कर पाएंगे दूसरा वाला जब आपने अकेले में इसके लिए निर्णय लिया और अभ्यास किया है। मतलब यदि ट्रेन लेट होनी हुई तो मैं कैसे रिस्पांस दूंगा, क्या मैं शांत रह सकता हूँ? ऐसा आपने बनाया है अपने आप को, वो अभ्यास किया है तो हो जाएगा, और नहीं किया है ना तो वही आदत रहेगी पुरानी बड़बड़ाने वाली। मैंने क्या कहा था, जीवन आपको बनाना होता है, ऐसे नहीं बनता है जीवन। और वो अकेले में, अकेले में रोज, या तो आप देखिए हमारे हर एक क्षण हमारे जीवन को बना रहे हैं या तो बिगाड़ रहे हैं। मैंने फिर से कह रहा हूँ, चाहे हम जो सोचते हैं, जो बोलते हैं और जो करते हैं, ये हम रोज़ अपने जीवन को बनाते चले जा रहे हैं। चाहे बनाने का मतलब या तो अच्छा या तो बुरा। देख लीजिए, अब आपको जानबूझ करके प्रयत्न करके अच्छे के लिए मेहनत कर, करनी होगी, और अच्छे के लिए नहीं करेंगे तो अपने आप आपका जीवन नीचे ढलान में ढलता चला जाएगा। इतनी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको अपने जीवन के लिए लेनी पड़ेगी। और ऐसा यदि आपने शुरू कर दिया तो मैं वादा करता हूँ आप खुद समझ जाएंगे इस बात को कि सचमुच आपका जीवन, जीवन ट्रांसफार्म हो जाएगा, बदल जाएगा। जीवन मतलब आप छोटे मोटे परिवर्तन पर मत जाइए, पूरी तरह बदलाव आ जाना चाहिए, पूरी तरह से। जैसे पानी है तो पानी थोड़ा बदल गया तो भाप बन गया, अरे फिर से पानी बन जाएगा। बर्फ़ बन गया पानी, पानी का पानी से बर्फ़ बन गई तो बर्फ़ फिर से, ये तो सब परिवर्तन हुआ। नहीं, ऐसा नहीं चाहिए, एकदम पूरा एकदम ट्रांसफॉर्म हो जाए, बदल जाए, मतलब जैसे दूध से दही बन जाए, सीधा वापस ना आए। मतलब आप उस स्तर में पहुंच जाएं कि फिर से वापस ना आए फिर उस, उस दशा में। मतलब कोई बीड़ी पीता हो, कोई सिगरेट पीता हो, तो वो इस तरह से बदल गया कि फिर से बीड़ी सिगरेट पीने वाली स्थिति में लौट ही नहीं सकता है। ये बदलाव की बात मैं कह रहा हूँ, ये चेंजिंग की बात कह रहा हूँ। यदि आपके मन में पहले क्रोध या झुंझलाहट होती थी तो अब ऐसे बदल गए कि आपको कोई उकसा नहीं सकता है। बुद्ध के सामने जाते, KABIR के सामने जाते और गाली देते, तो क्या आप आशा कर सकते हैं कि वहाँ से गाली लौट के आती? कभी नहीं आती। सही है ना? क्यों? है ही नहीं है वहाँ। सच क्या है? है ही नहीं है वहाँ गाली। यदि है तो प्रेम है, है तो मीठा शब्द है, है ही नहीं है। लेकिन अभी हमको कोई गाली दे के देखे, एक दे तो हम कितने देने के तैयार हैं? सही है कि नहीं है? कितने देने के तैयार हैं? कई कई। क्यों? भरा है। और ऐसा तैयार, ऐसा अभ्यास है, पहले करते आए हैं, दूसरों को देखते आए हैं ऐसा करते हुए, लेकिन दूसरों की नकल नहीं करनी है, मुझे अपने जीवन को निर्मित करना है। जिस दिन आपने अपने जीवन को निर्मित करने का संकल्प लिया, जिस दिन बदलने का निर्णय लिया, उसी दिन से आपका जीवन अप होने लगेगा। और मैंने कहा ना, अकेले में, अकेले में बैठें, या तो आप थोड़ा स्वाध्याय कर लें, थोड़ा इसी के गुरुदेव जी कहते हैं स्वाध्याय, साधना, सत्संग। तो एक तो ध्यान कर रहे हैं, दूसरा आप स्वाध्याय कर रहे हैं, तीसरा है चिंतन, निदिध्यासन। सुने ना, निदिध्यासन, ये यही है जो मैं कह रहा हूँ, वो ये यही है। मैं थोड़ा रूप बदल करके कहा, आधुनिक ढंग से कहा, थोड़ा से विजुअलाइजेशन करना, वो करना, तो आप वह बनिए, अकेले में वह बनिए जो आप जीवन में चाहते हैं। और कल दो दिन से कह रहा हूँ इस वाक्य को, आप दृश्य में जो परिवर्तन चाहते हैं वह परिवर्तन अदृश्य में कर लीजिए आप, अर्थात भीतर कर लीजिए वह परिवर्तन अंदर। और जिस दिन वो परिवर्तन आएगा, बाहर तो प्रकट ही होगा, वो बाहर प्रकट ही होगा, लेकिन अंदर का काम नहीं होता है। हम बहुत भक्ति भजन और बहुत कुछ चलता है, वो निर्माण नहीं होता है भीतर से। वो करें, वो काम करें और होगा। मैंने कहा ना, हर व्यक्ति में संभावना है, हर व्यक्ति में, नारी हो नर हो, उम्र कुछ भी हो, कभी भी बदल सकते हैं। जिस दिन आपने निर्णय लिया, जैसे आज रात में गए, एक निर्णय लीजिए बस, एक नया ढंग। बिस्तर पर गए सोचते हुए, सुबह जागे, फिर यही तो समय है दिशा देने का जीवन को। सुबह नींद खुले तब दिशा दो, रात में नींद में जाओ तब दिशा दो। इस दिशा में, इस दिशा में चलो, फ्लो। अपने जो लाइफ फोर्स है, जीवन ऊर्जा है, उसे सही दिशा की ओर फ्लो करो, सही दिशा की ओर। और कौन सही दिशा? जो आप जीवन में चाहते हैं, जो आपका लक्ष्य है, वही सही दिशा है। तो आपके विचार, आपके शब्द और आपके एक्शन उस दिशा में बहे, वो फ्लो हो, उस दिशा की ओर प्रवाहित हो, तो जीवन वैसा ही निर्मित होता चला जाएगा। ये कुछ बातें मैंने की, ये सूत्र ही दिया। इस पर तो और विस्तार से जानने समझने की ज़रूरत है। सचमुच आदत को और बदलना होगा तो और इस पर काम करना होगा। लेकिन ये छोटी सी शुरुआत आप करेंगे ना, तो अभी जो नहीं जान रहे उसको भी जानने लग जाएंगे। लेकिन दूरी महत्वपूर्ण नहीं है, महत्वपूर्ण है पहला कदम। हजार मील की यात्रा भी पहले कदम से शुरू होती है। आप कदम तो निकालें, आप शुरू तो करें। एक दिन आज शुरू करें, कल सुबह से शुरू करें। दिन कभी भी बुरा नहीं होता है। रोज हर दिन गुरुदेव जी कहते थे, हर घड़ी शुभ घड़ी, हर घड़ी शुभ घड़ी, हर दिन शुभ घड़ी है। सूर्य निकला शुभ घड़ी। बस आज का दिन कितना सुंदर और सुहावना है, बस मुझे ऐसे जीना है। निर्णय ले लो, बस काम शुरू हो जाएगा। बस साहब बंदगी।
बोलिए सदगुरुदेव की जय।